ज़रा साइटेशन एंड डेफिनेशंस को। अच्छा, ये दोनों भी क्या है, सिमेंटिक मार्कअप्स हैं। अभी इस चैप्टर में काफ़ी सारे और भी सिमेंटिक मार्कअप्स इन्होंने डिस्कस किए हैं ना, तो ये one of those markups are citation. यहाँ पे ये साइटेशन के बारे में लिखते हैं कि when you are referring to a piece of work such as a book और अ रिसर्च पेपर और a movie, the cite element can be used to indicate where the citation is from. कभी भी आप कोई जुमला लिख रहे होते हैं, वहाँ पे आप किसी पीस ऑफ वर्क के बारे में बात करते हैं। जैसे पीस, जैसे क्या उसको बोलेंगे हम उर्दू में पीस ऑफ वर्क को, कि किसी का कोई मास्टर पीस होता है, किसी का कोई शाहकार होता है बनाया हुआ, उसकी अगर हम बात कर रहे होते हैं, ठीक है, जैसे कि, जैसे कि शेक्सपियर की बुक्स हैं जो, तो इस तरह की किसी चीज़ के बारे में हम बात कर रहे होंगे या किसी बहुत फेमस मूवी के बारे में बात कर रहे होंगे हम, तो हम उस वक्त ये बात करेंगे कि यार साइट उसके ऊपर लिखेंगे हम।
हवाला। Yes sir. Yes sir हवाला देना।
अच्छा, अब ये आप देखेंगे, हाँ साइट मतलब हवाला, ये बहुत अच्छी आपने बात की। अच्छा, आ, इन्होंने लिखा है यहाँ पे कि a brief history of time by Stephen Hawking was sold over ten million copies world wide. तो यहाँ पे इन्होंने a brief history of time जो बुक का नाम है, वैसे तो ये जुमला लग रहा है देखने में, लेकिन एक्चुअली ये बुक का नाम है, तो इसको इन्होंने साइट के अंदर रैप किया हुआ है। <clears throat> अच्छा, तो लास्ट class में हमने ये देखा था कि सिमेंटिक मार्कअप के जो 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 बेनिफिट्स हमने देखे थे कि what are the benefits of semantic markup, तो वो हमने ये देखा था कि जुमले के सिमेंटिक मीनिंग उसको पता लगते हैं। लेकिन वो बात बीच में शायद रह गई थी ये वाली करते करते कि यार एक यूज़र जो आएगा उसको तो वो दिखेगा ही नहीं, मतलब ये साइट जो लगा हुआ है पीछे ये यूज़र को तो दिखेगा ही नहीं। या अगर मैंने बोल्ड करके स्ट्रॉन्ग किया है अगर कि इस जुमले पे स्ट्रॉन्ग एम्फेसाइज होना चाहिए, तो वो तो यूज़र को दिखेगा ही नहीं, तो एम्फेसाइज कहाँ से होगा फिर? अच्छा, वो कुछ ब्राउज़र उसको बोल्ड करके दिखाते हैं, लेकिन बहुत सारे ब्राउज़र उसको कुछ भी नहीं दिखाते, बिल्कुल ब्लैंक दिखाते हैं, ठीक है।
Yes sir.
और यही वजह है कि उन्होंने मना किया, उन्होंने बोला यार इसको बोल्ड करने के लिए इस्तेमाल नहीं करना। तो अब कौन मुझे ये बताएगा, जिसने ये बुक पढ़ी होगी <laughs> वही बताएगा। मैंने कहा था ना लास्ट class में कि यार आगे से ज़रा आगे बुक पढ़ के आना। तो अब ये सेमेंटिक मार्कअप का किसको फ़ायदा होगा और कैसे होगा, कोई अगर ये बता पाए आप में से, पीछे जो लोग बैठे हुए हैं।
अच्छा, कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये बुक पढ़ी है थोड़ी बहुत, ये चैप्टर आपने पढ़ा है?
सर।
अच्छा बताओ यार कुछ ज़रा अपना ओपिनियन दो।
सर जब हम किसी चीज़ यानी फॉर एग्जांपल हम रिसर्च करते हैं तो जब हम स्टार्टिंग में किसी का रेफरेंस देते हैं तो रेफरेंस को हम इटैलिक करके लिखते हैं, तो ये इटैलिक करने के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्जांपल हम कहीं पे रेफरेंस वगैरह दे रहे होते हैं।
नहीं, ये इटैलिक तो ये कर रहा है इसको, लेकिन ये इटैलिक अभी ये आपको कह देगा कि यार हर ब्राउज़र इसको इटैलिक करके नहीं दिखाएगा।
जी जी।
ये आपको ये कह दिया होगा इसने कहीं ना कहीं नीचे कि browser will render the content of site element in italic. अच्छा, इसने ये नहीं बोला कि मोस्ट ब्राउज़र, इसने बोला है कि तमाम ब्राउज़र इसको इटैलिक करके दिखाते हैं, लेकिन स्टिल हमें तो पता है ना इटैलिक आई करके लिखते हैं हम, या हम उसको ऑब्लिक करें, इटैलिक के साथ एक ऑब्लिक भी है, या हम उसको ये साइट करें, तो वो तो यूज़र को तो पता थोड़ी लगेगा कि ये इटैलिक कौन सा हुआ हुआ है।
जी सर।
यूज़र को इससे कैसे फ़ायदा होगा, एक एंड यूज़र को इससे किस तरह से फ़ायदा होगा, ये एक सवाल है मेरा। तो इसका मतलब है कि कल जो मैंने इंस्ट्रक्शन दी थी आपको बुक पढ़ने की, उस पर किसी ने भी अमल नहीं किया, क्योंकि अगर आप उस पर अमल करते हैं तो बुक में यहाँ पे कहीं ना कहीं इन्होंने वो मेंशन की हुई है बात, क्योंकि ज़ाहिर है मैंने भी तो बुक से ही ये बात पढ़ी है ना, ये बात मैंने भी इसी बुक से पढ़ी है जो मैं आपको बताने लगा हूँ अभी। अच्छा देखो यार, इससे ना दो तरह से फ़ायदा होता है एक एंड यूज़र को, इससे दो तरह से फ़ायदा होता है। नंबर एक तो ये कि अगर कोई यूज़र है जो विजुअली इम्पेयर्ड है, ठीक है, या इस तरह का कोई एक्सेसिबिलिटी इशू है, तो उस तरह के यूज़र्स के लिए एक स्क्रीन रीडर सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं। अच्छा, एक स्क्रीन रीडर सॉफ्टवेयर जो बड़ा मशहूर है, दैट इज़ कॉल्ड जॉज, ठीक है, उसका ये लोगो है, ठीक है। JAWS is a computer screen reader program for Microsoft Windows that allow blind and visually impaired user to read screen either text to speech out by refresh, uh, by refreshable braille display, ठीक है। आ, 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 इन्होंने बोला है कि भाई ये दो तरह से हेल्प आउट करता है, एक तो ये जो स्क्रीन पे लिखा हुआ टेक्स्ट है उसको बोल के भी सुना सकता है, या फिर अगर किसी के पास ब्रेल डिस्प्ले है अगर, तो ये उस पर भी काम करता है, यानी स्क्रीन पे लिखे हुए टेक्स्ट को ब्रेल में कन्वर्ट करता है। ब्रेल डिस्प्ले पता है आप लोगों को क्या होता है? ब्रेल पता है क्या होता है? ब्रेल जो है इनकी एक लैंग्वेज होती है,
डॉटेड डॉट।
हाँ ब्रेल, अ, ब्रेल, अ, लैंग्वेज। ये ब्रेल जो लैंग्वेज है ना, ये जो नाबीना अफराद होते हैं जो देख नहीं सकते, उनके लिए ये स्पेशल बनाई गई है, वो टच करके फील करते हैं, ठीक है।
टच करके फील कर
अच्छा, ये ब्रेल आपको हर जगह नज़र आएगा, अगर आप गौर करेंगे ना तो ये ब्रेल आपको हर जगह नज़र आएगा। लिफ्ट के बटन के ऊपर ये लगा हुआ होता है, ठीक है। लिफ्ट के बटन को आप टच करेंगे उसके ऊपर ये होता है, हर लिफ्ट में होता है, स्टैंडर्ड है दुनिया का ये। और नोट के ऊपर भी ये होता है किसी न किसी सेंस में, ठीक है। हमारे जो नोट होते हैं ना उसके ऊपर भी ये मौजूद होता है। आप बस गूगल करेंगे किस तरफ होता है वो, बैक साइड पे होता है ना, तो वो उसको फील किया जा सकता है ब्रेल को, और हर नोट को उससे डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है कि ये नोट कौन सा है।
ऐसा बैक साइड बैक साइड किया।
और ये हर दुनिया की हर करेंसी में मोस्टली ये यूज़ करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है करेंसी तो हर कोई यूज़ करता है ना, ब्लाइंड बंदा भी होता है वो भी यूज़ करता है, ठीक है। इसी तरीके से ये जितने भी ये, अब हमारे वाला तो मेट्रो स्टेशन उस तरह के पता नहीं, शायद इसमें मैंने देखा नहीं है, नोट नहीं किया, लेकिन ये जितने भी मेट्रो स्टेशन ट्रेन स्टेशन भी होते हैं ना, इनकी जो मशीन होती है वो टिकट वाली, उसके ऊपर भी ये सारा होता है, ठीक है। एटीएम मशीन के ऊपर भी होता है ये, एटीएम मशीन के बटन पे ना ये लगा होता है ब्रेल। तो अब अब एक होता है ब्रेल डिस्प्ले, कि कंप्यूटर के साथ ना वो ब्रेल डिस्प्ले लगा देते हैं। अब ब्रेल डिस्प्ले दिखाता हूँ कैसा होता है। ब्रेल डिस्प्ले जो होता है ना वो कुछ इस तरह का होता है। ये आप लोगों ने देखा है किसी ने कभी?
पियानो है।
<laughs> नहीं, पियानो नहीं है ये। <laughs> ये जो है ना, मैं बताता हूँ ये क्या है। देखो इसके अंदर ना ये ये आठ इसके अंदर ही ना दाने लगे हुए हैं, बारीक बारीक ना आठ इसके अंदर सुइयों की तरह वो नीचे से निकला हुआ है, ठीक है। तो अब ये असल में इनपुट भी है और ये आउटपुट भी है। जो अगर ब्रेल वाला बंदा है ना, उसको अगर टाइप करना होता है तो ये आठ दाने हैं ना, तो ये आठ इसके ऊपर बटन लगे हुए हैं, तो वो एक दफ़ा एक सर्टन कॉम्बिनेशन दबाएगा ना तो एक ए जाता है पीछे, फिर एक सर्टन कॉम्बिनेशन दबाएगा तो बी जाता है, तो ए बी सी डी ये पूरा इससे टाइप किया जा सकता है। और ये जस्ट लाइक अ कीबोर्ड ही अटैच हो जाता है किसी भी कंप्यूटर के साथ, है ना। This is just like a simple keyboard. तो इसमें भी इन्होंने वो नहीं दिखाया हुआ कि इसका तार नहीं दिखाई हुई, लेकिन ये यूएसबी केबल से ना, ये देखो ये कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया हुआ है इसने, ये कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया हुआ है, तो ये किसी भी कंप्यूटर के साथ जो है ना ये कनेक्ट हो जाता है।
Yes, sir.
ये देख रहे हो, ये इतने सारे ये ब्रेल डिस्प्लेज हैं। ये देखो लैपटॉप है, इसके साथ लगा के बैठा हुआ है ये कंप्यूटर के साथ। तो इससे जो है ना, ये देखो स्पेस का बटन भी है इसके में। अब, अब थोड़े अलग अलग होते हैं इसके अंदर कि किस किस तरह से क्या हो सकता है। तो यहाँ से आप इसको इनपुट देते हैं तो कीबोर्ड की तरह ये पूरा टाइप करता है, और जब सामने से आउटपुट आता है ना जो, तो वो यहाँ पे ब्रेल डिस्प्ले में ना ये कुछ देखो, कुछ डॉट्स इसके ऊपर आए हुए हैं, ये देख रहे हो, कुछ डॉट इसके ऊपर आए हुए हैं, कुछ अंदर है, तो उससे वो ब्रेल पूरा राइटिंग बन जाती है रियल टाइम में।
Yes.
अच्छा, उस पर वो यूँ है, ऐसे हाथ फेरते हैं, फिंगर, पूरी फिंगर फेरते हैं उसके ऊपर, तो इनको पता लग जाता है कि क्या आउटपुट आया सामने से। मिसाल के तौर पे बंदे ने लिखा कि हु आर यू, और सामने से बोला कि आई, आई एम मलिक या आई एम जेम्स, तो वो यूँ हाथ फेरेंगे ना तो उसको पता लग जाता है कि क्या है। अब ये पूरी एक अलग दुनिया है कि अच्छा, लेकिन मसला ये है कि यार ये जो विजुअली इम्पेयर्ड लोग हैं वो ख़ुद तो नहीं बनाएंगे ना वेबसाइट्स, वेबसाइट तो हमारे जैसे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स ने बनानी है, तो हमें फिर इन सब चीज़ों का ख्याल रखना होता है थोड़ा थोड़ा। सही है, बहुत सारी कंपनीज़ बाकायदा इसके ऊपर, आ, आ, जैसे जो I S O certified companies होती हैं, तो फिर उनके लिए लाज़मी होता है कि वो ये सारी चीज़ें फॉलो कर रही होती हैं, तो एक, वरना उसको एक सर्टेन सर्टिफिकेशन उसको इशू नहीं करते। वो कहते हैं जी आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो, वो एक्सेसिबिलिटी उसके अंदर पूरी नहीं है, ठीक है, या आ, आ, क्या उसको बोलते हैं वो कि डिसेबल्ड फ्रेंडली नहीं है आपकी वेबसाइट, ठीक है, क्योंकि डिसेबल्ड पर्सन का हर जगह ख्याल रखना पड़ता है। जैसे अभी आप मेट्रो में भी देखें, जो यहाँ पे बी आर टी जो है उसमें भी वो व्हील चेयर लगाने की एक जगह बनी हुई है, और वो जिस जगह पे वो व्हील चेयर है आप वहाँ देखेंगे वहाँ पे सीट बेल्ट्स टाइप की एक चीज़ बनी हुई है, तो उसमें क्या होता है कि व्हील चेयर उधर लगा के ना उसको बेल्ट से टाइट कर देते हैं, तो वो फिर हिलता नहीं है। फिर नीचे उसके गोटियाँ भी लगी हैं, कुछ ख़ास तरह की व्हील चेयर्स होती हैं वो गोटियों से भी अटक जाती है, बस बंदा यूँ चला के जाता है खुद और गोटी में फिट हो जाता है, तो फिर वो नहीं मूव करती, फिर उसमें बेल्ट की भी शायद ज़रूरत नहीं होती। अब I am not sure, but मैं कल रात को ट्रैवल कर रहा था तो मैं उस पर गौर किया मैंने कि यार ये गोटियाँ किस चीज़ की हैं, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि शायद ये व्हील चेयर को रोकने के लिए लगी हुई है, नीचे ना गोल गोल से उसके हुक्स बने हुए हैं, तो, आ, तो मेरी स्पेकुलेशन है कि वो शायद व्हील चेयर को रोकने का कोई सेटअप है वो, क्योंकि गाड़ी तो यूँ चलती है ना, आगे पीछे होते हुए चलती है। अच्छा, तो ये ब्रेल डिस्प्ले और ब्रेल इनपुट आउटपुट ये अब आपको मैंने दिखा दिया। तो ये कह रहे हैं कि ये जॉज का जो सॉफ्टवेयर है ना, अब ये जो ब्रेल डिस्प्ले अगर आपको चलाना है तो वो जॉज सॉफ्टवेयर के थ्रू चलता है। अच्छा, आप इसको इंस्टॉल मत कर लेना आप में से कोई <laughs> क्योंकि इसको जब आप इंस्टॉल करोगे ना, हो तो जाएगा ये, लेकिन वो होगा ये कि आपके पूरे कंप्यूटर को ना ये टेक ओवर कर लेता है। तो आप कहीं पे भी जाओगे ना, आपको मेन्यू उसका दिख रहा होगा, मतलब चाहे आप स्टार्ट में जाओ, किसी भी सॉफ्टवेयर में जाओ आप, तो आपको इसका मेन्यू दिख रहा होगा। तो अल्टीमेटली फिर आपको ना शायद विंडो आपसे चले ही नहीं, फिर, फिर आपको विंडो दूसरी करनी पड़ेगी अगर आपने इसको <coughs> इंस्टॉल कर लिया तो। ठीक है, तो ये मैं जस्ट दिखा रहा हूँ आपको, लेकिन हमने क्या करना है, हमने जो स्टैंडर्ड फॉलो करना है वो जो HTML5 के अंदर जो स्टैंडर्ड है जस्ट हमने वो फॉलो करना है, बाकी वो खुद देख लेगा, वो सॉफ्टवेयर वाले खुद देख लेंगे। ठीक है, अच्छा, और आ, हम इसको इतना ही देखो, एक्सेसिबिलिटी की एक पूरी बड़ी दुनिया है, लेकिन हम उतना ही कवर करेंगे जितना इस बुक में बताया गया है, ठीक है।
Yes.
वरना एक्सेसिबिलिटी की इटसेल्फ इतनी ही बड़ी एक अलग से बुक एक्सेसिबिलिटी की भी है, ठीक है, ये शायद इससे भी बड़ी है वो तो। और एक्सेसिबिलिटी के डेवलपर्स भी अलग होते हैं बाय द वे। ये छोटी मोटी चीज़ तो हम देख लेते हैं खुद ही, लेकिन जब बाकायदा उस पर एक्सेसिबिलिटी ऐड करनी होती है तो उसके डेवलपर्स भी अलग होते हैं, ठीक है। वो उसको हम कहते हैं एक्सेसिबिलिटी। वो सिर्फ एच टी एम एल लिखने के तीन सौ डॉलर घंटा चार्ज करते हैं, सिर्फ सिर्फ एच टी एम एल लिखने के। अब आप आपने अक्सर सुना होगा कि बंदे को कहते हैं ना कि यार मैं क्या हूँ, मैं एच टी एम एल का डेवलपर हूँ, तो लोग हंस जाते हैं थोड़ा कि यार एच टी एम एल का डेवलपर कैसे है तू, एच टी एम एल कोई वो थोड़ी है। लेकिन आ, एक मैं आपके इल्म में इजाफा करूँ कि सिर्फ एच टी एम एल जो लिखते हैं ना, एक्सेसिबिलिटी वाली एच टी एम एल, तो वो अच्छे खासे पैसे लेते हैं। तो और क्योंकि काम मुश्किल है एक्चुअली, काम इस तरह से मुश्किल है कि वो एक दफ़ा लिखेंगे तो ये तमाम सॉफ्टवेयर के उसके ऊपर वेरीफाई करना पड़ता है, चेक करना पड़ता है ना यार। तो ये तमाम सॉफ्टवेयर के ऊपर चेक करना है किसी एक फ़ीचर को, ये तो आसान काम थोड़ी है, ये बड़ा मुश्किल काम है। फिर आपको वो ज़ाहिर है पूरी इनकी सारी समझ होनी चाहिए कि जी विजुअली इम्पेयर्ड अब कितने तरह के होते हैं, किसको क्या मसला होता है। अब विंडोज़ के अंदर जाते हैं ना वो हाई कंट्रास्ट और पता नहीं वो, क्योंकि सारे विजुअली इम्पेयर्ड हम तो आमतौर पे ये समझते हैं ना ब्लाइंड है तो कुछ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन असल में ऐसा नहीं होता है। जो ब्लाइंड्स होते हैं उसमें कई सारी किस्में हैं उसके अंदर। कुछ लोगों को थोड़ा ब्लर दिखता है, कुछ लोगों को अगर लाइट अच्छी हो तो थोड़ा दिख रहा होता है ब्लर, कुछ लोगों को ये होता है कि रात को दिख रहा होता है, दिन में नहीं दिख रहा होता। इस तरह तो बहुत सारे अलग अलग इसके अंदर वेरिएंट्स हो सकते हैं, ठीक है। कुछ लोगों को ये होता है कि इतने करीब से दिख जाता है, बस इतने के आगे का नहीं दिखता। इस तरह के ना बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं, तो वो सारों की नॉलेज होनी चाहिए फिर जब आप एक्सेसिबिलिटी ऐड कर रहे हैं तो। और फिर उसके बाद फिर अब सिर्फ विजुअली इम्पेयर्ड नहीं है, अब कुछ लोगों के हाथ नहीं होते, तो अब बगैर हाथ वाली एक्सेसिबिलिटी क्या है वो, तो वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। तो कुछ लोग बोल नहीं सकते तो उसकी क्या एक्सेसिबिलिटी है, ठीक है। कोई बंदा सुन नहीं सकता, आपको पता है जो बंदा सुन नहीं सकता वो बोल भी नहीं सकता, क्योंकि इंसान कोई भी लैंग्वेज सीखता है सुनने से, सुन के सीखता है। तो अगर कोई बंदा पैदाइशी तौर पे सुन नहीं सकता ना अगर, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट वो गूंगा होता है, हालांकि उसकी ज़ुबान में कोई डिफेक्ट नहीं होता, लेकिन वो बाय डिफ़ॉल्ट गूंगा होता है। क्यों? उसने कभी किसी को बोलते हुए सुना ही नहीं है, तो उसको कहाँ से सीखेगा वो? उसको पता ही नहीं लगता कि वो साउंड बनाते कैसे हैं, समझ रहे हो, साउंड बनाते कैसे हैं, कैसे मुंह को घुमाएंगे तो साउंड बनेगा, वो उसको पता ही नहीं होता। तो जो अगर कोई पैदाइशी तौर पे इसी वजह से अगर कोई बहरा है ना, तो बाय डिफ़ॉल्ट उसको बोलना नहीं आता फिर, क्योंकि उसने कभी सुना ही नहीं तो बोलेगा कहाँ से वो। तो ये बहुत सारे अलग अलग तरह के किस्म के ना ये हो सकते हैं विजुअल इम्पेयर इम्पेयर जो भी इसको इम्पेयरेशन बोलते हैं। अच्छा, तो वापस आ जाते हैं हम अपने टॉपिक पे इधर जो मैं आपको बता रहा था।
तो दो तरह से जो है ना ये जो सिमेंटिक टैग्स हैं ये एंड यूज़र को फ़ायदा दे सकते हैं, मैं ये आपको बता रहा था। एक तो ये कि जी जो लोग स्क्रीन रीडर वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं, स्क्रीन रीडर आपको पता नहीं था तो ज़रा मैं थोड़ा बैकग्राउंड बता दिया आपको मैंने। तो स्क्रीन रीडर इस्तेमाल करते हुए ना ज़ाहिर है उस जुमले को बोल के बताया जाएगा। अब एक जुमला लिखने में जो हमने कल जो हम देख रहे थे ना, एम्फेसाइज वाली बात कर रहे थे कल हम, ये, ये जैसे एब्रीवेशन की हम बात कर रहे थे, तो अब स्क्रीन रीडर, स्क्रीन पे तो लिखा हुआ है प्रॉफ, लेकिन क्या स्क्रीन रीडर इसको प्रॉफ पढ़ेगा? हाँ जी ऐसा ही होगा। अगर ये मैं एब्रीवेशन वगैरह इसमें ना लगाऊं, ये सिंपल पैराग्राफ हो और उसमें प्रॉफ लिख दूँ मैं, तो स्क्रीन रीडर इसको मोस्ट प्रॉब्ली प्रॉफ ही पढ़ेगा, ठीक है। अनटिल एंड अनलेस के कोई बहुत ही इंटेलिजेंट हो और वो उसको खुद ही पता लगा ले बगैर उसको देखे हुए भी, वो बात अलग है, ठीक है। लेकिन जो एक सिंपल स्क्रीन रीडर उसको प्रॉफ ही पढ़ेगा। अच्छा, लेकिन जब आप ये लगा देते हैं ना इसमें एब्रीवेशन और उसके अंदर प्रॉफ लिख के अंदर एक्चुअल बात बता देते हैं, तो फिर इसको ये प्रॉफ लिखा हुआ स्क्रीन पे प्रॉफ होगा, लेकिन पढ़ने में ये प्रोफेसर बोलेगा स्क्रीन रीडर इसको, ठीक है। स्क्रीन रीडर को हमने ये डेटा दे दिया। अच्छा, इसी तरीके से जो एम्फेसाइज वाला है इसमें, अब ये लिखने में तो एम्फेसाइज पता नहीं लग रहा, ये लिखने में तो तीनों एक जैसे हैं, लेकिन पढ़ने में तीनों अलग अलग हैं। तो वो स्क्रीन रीडर अब क्या करेगा, जिस जहाँ पे एम्फेसाइज लगा हुआ है वहीं पे एम्फेसाइज करेगा, ये जहाँ पे स्ट्रॉन्ग एम्फेसाइज लगा हुआ है वहीं पे स्ट्रॉन्ग एम्फेसाइज करेगा, ठीक है। तो नंबर एक फ़ायदा ये समझ आ गया सब लोगों को।
Yes sir.
अच्छा, अब नंबर दो जो इसका बेनिफिट है वो ये है कि जब क्रॉलर्स आते हैं, आपको पता है कि गूगल सर्च किस तरह से काम करता है। गूगल सर्च की एक मशीन है, एक कंप्यूटर है, उसको प्यार से क्रॉलर कहते हैं, ठीक है। तो वो मशीन क्या करती है, वो क्रॉलर क्या करता है कि दुनिया की जितनी भी वेबसाइट्स हैं उन तमाम वेबसाइट्स को वो क्या करता है, वो विज़िट करता है। दुनिया की जितनी भी वेबसाइट है उन तमाम वेबसाइट्स को वो विज़िट करता है और विज़िट करके <clears throat> उसमें जो भी डेटा मौजूद होता है उसको लेता है और उस डेटा को लेके उसकी इंडेक्सिंग करता है, ठीक है। इंडेक्सिंग समझते हैं आप लोग, इंडेक्सिंग क्या चीज़ होती है? जो बुक के शुरू में बना हुआ होता है एक index, that is called indexing, कि उसको वो सॉर्ट करके, पूरे को सॉर्ट करके उसको वो नंबर शंबर इशू कर देता है और एक सीक्वेंस में उसको लगा देता है वो।
Yes.
अच्छा, हम, हम जब लिखते हैं गूगल सर्च पे जाके कार, तो वो उस इंडेक्स में डायरेक्ट सी पे जाता है और सी से वो कार निकालता है और वो कार के अगेंस्ट जो भी पेजेस उसने रखे होते हैं निकाल के, तो वो पेजेस हमें ला के दिखा देता है। तो ये एक आप समझ लें कि बिग पिक्चर के अंदर मैंने आपको बता दिया कि स्क्रीन रीडर, ये क्रॉलर जो है वो किस तरह से काम कर रहे होते हैं।
Yes sir.
अच्छा, अब ये क्रॉलर का जो चक्कर है, वो ये चक्कर है कि क्रॉलर दुनिया दुनिया की तमाम वेबसाइट क्योंकि ये विज़िट करता है। अच्छा, और ये हर मेरे ख्याल है ट्वेंटी फोर या फोर्टी एट आवर्स में ये एक चक्कर कंप्लीट करता है, फिर दोबारा से शुरू करता है और ये इसी तरह करता रहता है। अच्छा, कैसे जाता है दुनिया की हर वेबसाइट पे? वो एक वेबसाइट विज़िट करता है, उसके अंदर जितने भी लिंक्स होते हैं उनको विज़िट करता है, फिर उन लिंक्स के वो ज़ाहिर है किसी दूसरी वेबसाइट पर ले जाता है वो, फिर उसके अंदर जितने लिंक्स होते हैं उसको विज़िट करता है, फिर इसी तरह वो लिंक से लिंक, लिंक से लिंक चलते चलते वो पूरे, क्योंकि आपको पता ना इंटरनेट हमने पहली class में पढ़ा था कि internet is a interconnected computers, एक बंच ऑफ इंटरकनेक्टेड कंप्यूटर्स हैं। तो एक वेबसाइट में दूसरी वेबसाइट का जिक्र होता है ना, तो ये उसके अंदर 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 रिकर्सिवली वो सबको एक्सप्लोर कर लेता है। तो इस तरह ये दुनिया की हर वेबसाइट पे पहुंच जाता है। जिसका किसी ने नाम लिया वो, अच्छा अगर किसी का किसी ने नाम नहीं लिया हुआ तो आप डायरेक्ट भी गूगल पे जाके उसको लिस्ट कर सकते हैं। डायरेक्ट भी गूगल के उसका एक कंसोल है, तो उस पर जाके आप लिस्ट कर सकते हैं कि जी ये मेरी वेबसाइट है, इस पर आप आया करें, ठीक है, इस पर आप आके क्रॉल किया करें। तो जब एक क्रॉलर आपकी वेबसाइट पे आता है, आया कि वो खुद से आ जाए या आप उसको बोलें गूगल को जाके कि यार आप आया करो, तो क्या होता है कि आपकी वेबसाइट का सारा कंटेंट उठाया उसने। अब उसकी जो इंडेक्सिंग की जो प्रैक्टिस होती है क्रॉलर की, वो उसके अंदर ना बहुत सारी चीज़ों को वो देख के फैसला करता है कि ये क्या चीज़ है। पहले तो वो सबसे पहले ये अंदाज़ा लगाएगा शायद कि ये वेबसाइट है किस बारे में, है ना, तो ये सबसे पहले अंदाज़ा लगाएगा। वो किससे लगाएगा, उसके अंदर जो हेडिंग्स हैं उसको शायद देखेगा, तो उससे अंदाज़ा लगाएगा ये वेबसाइट है किस हवाले से। अच्छा, उसके बाद फिर वो ये अंदाज़ा लगाएगा कि अच्छा जी इस वेबसाइट में मिसाल के तौर पर फ़ोन नंबर कहाँ लिखा हुआ है, है ना, अच्छा ये या साइट, ये जैसे साइटेशन हुई हुई है, तो वो इसको पकड़ लेगा कि अच्छा जी ये साइटेशन इसके ऊपर लगी हुई है। अब मिसाल के तौर पे अगर कोई बंदा इस बुक का नाम लिखता है गूगल पे, तो ये वाली साइटेशन आनी चाहिए साथ में उसके, है ना। कोई भी इस बुक को सर्च करता है तो पहले तो बुक के इश्तेहार पहले आएंगे, उसके बाद उसके नीचे जो रिजल्ट्स होंगे शायद वो इस बुक की साइटेशन जहाँ जहाँ हुई हुई है कि किन किन लोगों ने बोला हुआ है कि अच्छा यार ये बुक में ये लिखा हुआ है, ये बुक में लोगों ने तबसरा जो किया हुआ है, वो सारे तबसरे एक एक करके फिर आने चाहिए। तो वो इस तरह से उसको मैनेज करके ना बना रहा होता है। अच्छा, जैसे हम अगर आगे देखें ना, यहाँ पे ऑथर डिटेल्स में अगर हम जाएँ कि एक एड्रेस करके इस पर लगा हुआ है एक मार्कअप। अच्छा, ये क्या चीज़ है? एड्रेस का टैग स्टार्ट है और एड्रेस का टैग ख़त्म है, और दरमियान में इसने क्या लगाया हुआ है, एक पैराग्राफ लिखा हुआ है जिसके अंदर ईमेल और एड्रेस लिखा हुआ है। इसी तरीके से अभी आप यहाँ पे आगे देखेंगे फ़ोन नंबर भी इन्होंने बताया हुआ होगा। फ़ोन नंबर क्यों नहीं बताया हुआ? अच्छा, फ़ोन नंबर नहीं बताया हुआ वेल इन्होंने।
अच्छा, तो फिर इस तरह से होता क्या है कि वो पता लगा लेता है कि एड्रेस क्या है इसका। अच्छा, मिसाल के तौर पे अब मैं जाता हूँ किसी भी कंपनी का नाम लिखता हूँ और मैं ये लिखता हूँ कि यार उसका एड्रेस क्या है गूगल पे जाके, तो गूगल उसका उस वेबसाइट के अंदर से उसका एड्रेस उठा के लाता है। क्यों? उसने शुरू में ही जब क्रॉल किया था ना उस वक्त एड्रेस वगैरह अलग अलग करके उसको सजा लिया था। अलग अलग करके सजाने को और एक तरीके से सजा लेता है वो कि वो आराम से उठा सके उसको, तो इसको हम कहते हैं इंडेक्सिंग। अच्छा, मैं लिखता हूँ कि यार एड्रेस ऑफ स्टारबक्स, सही है, स्टारबक्स। अच्छा, सत्तार बख्श का कोई एड्रेस नहीं है यहाँ पे, लेकिन वेल इसने फिर भी जो है ना स्टिल किसी वेबसाइट से, आप देखें किसी दूसरी वेबसाइट में ना किसी ने इसका एड्रेस लिखा हुआ है, तो वहाँ से उठा के ले आया, इसकी अपनी वेबसाइट के ऊपर शायद एड्रेस मौजूद ही नहीं है, ठीक है, तो ये इसने उठा लिया।
Yes.
या इसी तरीके से मैं बोलता हूँ कि यार एड्रेस ऑफ कोई दूसरी कंपनी, हाँ हाँ मैकडोनल्ड, पता नहीं क्या स्पेलिंग, ये स्पेलिंग है, हेड क्वार्टर्स लिखना पड़ेगा, ठीक है, ये आ गया।
McDonald. McDonald.
अच्छा, उसमें भी शायद मैंने स्टारबक्स में हेड क्वार्टर्स नहीं लिखा था। स्टारबक्स तो हर जगह है दुनिया में, बहुत सारी जगहों पे, हमारे यहाँ हमारे यहाँ तो नहीं है स्टारबक्स आई थिंक, हाँ, लेकिन बहुत सारी जगहों पे है दुनिया में। तो अच्छा, ये ये लेकर आ गया एड्रेस। अच्छा, ये एड्रेस ये कहाँ से लाया है? ये मोस्ट प्रॉब्ली किसी ना किसी वेबसाइट में, या मोस्ट प्रॉब्ली इनकी अपनी ही वेबसाइट में। अच्छा, ये अपनी वाले से ही तो नहीं लाया बाय द वे, अपने वाली से नहीं लाया ये। इसको मैं क्लिक करता हूँ तो कहाँ लेके जाता है ये? अच्छा, ये विकीपीडिया से लेकर आ गया, जैसे ये विकीपीडिया से लेकर आ गया शायद। अच्छा, मैं अगर अगेन स्टारबक्स यहाँ पे लिखूँ हेडक्वार्टर्स, हाँ, तो ये हेडक्वार्टर्स लिखा तो आ गया ये स्टारबक्स का, ठीक है।
Yes sir.
तो अच्छा, इसी तरीके से मैं लिखूँ अगर मिसाल के तौर पे कि पेपाल सपोर्ट फ़ोन नंबर, ठीक है, तो ये देखें कॉन्टैक्ट अस का पेज एटलीस्ट मेरे सामने आ गया है, सही है। आई थिंक मुझे इसमें कस्टमर सर्विस लिखना चाहिए था। हाँ, आ तो नहीं रहा वैसे, लेकिन जो है ना स्टिल इसने जो है कॉन्टैक्ट अस का पेज एटलीस्ट ये पकड़ के लेकर आ गया है।
Yes sir. नीचे नीचे आ गए।
अच्छा, ये लेकर आया है,
यस
नहीं ये तो रेजोल्यूशन सेंटर इसने दे दिया।
ऊपर ऊपर सर Contact us.
सर ऊपर।
हाँ, ये नंबर तो बारह, हाँ लाया तो है, ये नंबर, ये नंबर लाया तो है, और ये टाइमिंग भी आ गई है।
अच्छा, तो इस तरह से ना ये क्रॉलर को हेल्प आउट कर देता है। ये जो सिमेंटिक डिटेल्स हम डालते हैं ना, ये क्रॉलर को हेल्प आउट कर देता है कि वो डेटा को क्या कर लेता है, अच्छी तरह से समझ पाता है कि ये क्या लिखा हुआ है। अदरवाइज़ अगर मैंने सिंपल पैराग्राफ के अंदर लिखा हुआ होगा एड्रेस, तो वो क्रॉलर को पता नहीं लगेगा। अब, अब मिसाल के तौर पे आपको एक मजमून दे दिया जाए पेपर पे लिखा हुआ, तो एज अ ह्यूमन शायद आप अंदाज़ा लगा लें कि यार अच्छा ये वाला जो पार्ट है ना इस पूरे मजमून में, ये एक एड्रेस है, या ये वाला पार्ट जो है ये एक फ़ोन नंबर है।
Yes sir.
तो अच्छा, लेकिन वो भी उस सूरत में होगा कि जब फ़ोन नंबर का जो फॉर्मेट है ना वो आपके रीजन का हो, अदरवाइज़ तो नहीं पता लगेगा। अब मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ जो फ़ोन नंबर का जो फॉर्मेट है आम तौर पे जो हम फॉलो करते हैं, वो उसमें क्या होता है, ज़ीरो टू वन वगैरह लगा होता है, या जो ज़ीरो फाइव वन है यहाँ का, यहाँ का कोड क्या है, ज़ीरो नाइन वन लगा होता है।
Zero nine one.
अच्छा, ये मैं आ गया इधर आपकी class में। अच्छा, तो अगर मिसाल के तौर पे एक फ़ोन नंबर है, वो लिखा हुआ है कि जी four one five three one two double two double four, ठीक है। तो अब ये इसको शायद यहाँ पाकिस्तानी बंदे को अगर किसी को पता नहीं है तो शायद उसके लिए अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो कि ये फ़ोन नंबर है, ठीक है, और ये कहाँ का फ़ोन नंबर है। अच्छा, अगर तो इसमें से ये डैशेस हटा दें तो फिर बिल्कुल ही नहीं पता लगेगा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं प्लस वन लगा दूँ साथ में तो शायद फिर पता लग जाएगा क्योंकि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है ये। तो मतलब इस तरह से, या अगर एड्रेस भी है ना, मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ जो एड्रेस लिखने का स्टाइल है वो ज़रा डिफरेंट है, ठीक है। लेकिन अगर कोई यहाँ पे लिख दे कि यार ट्वेंटी फर्स्ट स्ट्रीट और डाउन हिल जोहान्सबर्ग, सही है, इस तरह का मैंने एक एड्रेस लिख दिया, तो ये भी जो है काफ़ी रिकग्नाइजेबल एड्रेस है। या कुछ ऐसे सिटीज़ है ना जिसके अंदर डायरेक्ट वो जिप कोड लिख देते हैं कि मिसाल के तौर पर double one two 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 zero, ये इस तरह से डायरेक्ट लिख देते हैं। तो या समटाइम ये स्ट्रीट भी मेंशन नहीं करते, ठीक है, वो कहते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट और, और उसके बाद डायरेक्ट वो ब्लॉक का नाम लिखते हैं। ब्लॉक का एक तो होता है ना ब्लॉक सिक्स वगैरह, समटाइम ब्लॉक का नाम होता है कि मिसाल के तौर पे कोई किसी ब्लॉक का नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा अभी फौरी तौर पे,
Eight twenty.
हाँ ए ट्वेंटी इस तरह भी समटाइम ब्लॉक का न्यूमेरिक नाम होता है कि उसने बोला कि भाई ट्वेंटी फर्स्ट ए ट्वेंटी इस तरह करके। या अब जैसे हमारे यहाँ जो डी एच ए वगैरह में उन्होंने क्या किया हुआ है कि ट्वेंटी वन बटा ऐसे किया हुआ होता है, ट्वेंटी वन बटा ट्वेंटी लिखा होता है, और फिर डायरेक्ट उसके बाद जो है वो उन्होंने लिखा होता है कि जमजमा, ठीक है, इस तरह लिखते हैं और लिखते हैं कि जी जमजमा लेन 2, और ये उसके बाद लिख देते हैं कि जी 75500, ये इस तरह लिख देते हैं। तो ये एड्रेस होता है। तो ये शायद हर किसी के लिए रिकग्नाइजेबल ना हो, क्योंकि एड्रेस हर जगह एक तरह से नहीं लिखे जाते, एड्रेस लिखने के अलग-अलग तरीके हैं।
Yes sir.
तो अगर इस तरह की चीज़ अगर एक ह्यूमन को भी दे दी जाए ना पैराग्राफ में लिख के, तो उसके लिए भी रिकग्नाइजेबल नहीं होगा ऑब्वियसली। तो बेहतर ये है कि हम क्या करें, अ, इन चीज़ों का हम ख्याल रखें। अच्छा, तो और हम क्या देख रहे थे यहाँ पे, इसी तरह डेफिनेशन है। The first time you explain some new technology, perhaps academic concept or some jargon, पता नहीं jargon पता नहीं किस चीज़ को कहते हैं, in a document, it is known as defining instance of it. मिसाल के तौर पे ये पैराग्राफ क्या है, ये पूरा का पूरा पैराग्राफ क्या है, एक डेफिनेशन है। ठीक है, ये पूरा पैराग्राफ क्या चीज़ है, एक डेफिनेशन है। अच्छा, जाहिर है जिस चीज़ की डेफिनेशन है उसका नाम उस पैराग्राफ में कहीं ना कहीं आता है। जिस चीज़ की डेफिनेशन है उस चीज़ का नाम उस पैराग्राफ में कहीं ना कहीं आता है। तो ये ब्लैक होल की डेफिनेशन है, तो ब्लैक होल यहाँ पे बीच में, बीच में आ रहा है इस पैराग्राफ के अंदर। तो उसको उन्होंने डेफिनेशन के टैग में मार्कअप में रैप कर दिया कि ये जो पूरा का पूरा पैराग्राफ है ना, ये इसकी डेफिनेशन है। अच्छा, लिहाजा होगा क्या, लिहाजा ये होगा कि क्रॉलर को पता लग जाएगा कि ना सिर्फ ये पता लग जाएगा ये पैराग्राफ क्या है, डेफिनेशन है, बल्कि इस चीज़ की डेफिनेशन ये पता लग जाएगा। अब जब ये क्रॉलिंग करेगा ना, तो जितनी भी डेफिनेशंस होंगी पूरी वेबसाइट में उसको निकाल के अलग करेगा। और जब मेरे जैसा कोई यूज़र एंड में जाएगा और लिखेगा कि जी डेफिनेशन ऑफ ब्लैक होल, तो आप देखें ये डेफिनेशन वहाँ से निकाल के ले आएगा। ठीक है, a region of space having gravitational field और इस तरह करके। ठीक है, और मैं नीचे जाता हूँ तो ये जहाँ जहाँ पे वो डेफिनेशन लिखी हुई थी ना, वहाँ वहाँ पे ये उठा के लेकर आ जाएगा डेफिनेशंस को। ठीक है, तो ये इस तरह से काम कर रहा होता है। अच्छा, तो ये हमने ना कुछ सेमेंटिक टैग्स को देख लिया कि जी सेमेंटिक टैग्स के क्या बेनिफिट होते हैं। अच्छा, अब देखें ये जो स्टैंडर्ड है ना, ये हमने कौन सा स्टैंडर्ड फॉलो किया है, जो हमें HTML5 की स्पेसिफिकेशन में जो हमें, अ, चीज़ें बताई गई हैं ना, हमने वो इस्तेमाल कर ली हैं। अच्छा, अब गूगल का क्रॉलर इटसेल्फ कैसे काम करता है, आया कि गूगल का क्रॉलर इसको देखेगा भी या नहीं देखेगा? या अच्छा, गूगल तो चलो बड़ा एडवांस क्रॉलर है उसका, लेकिन जो दूसरी कंपनीज है जैसे डक डक गो है, उसका क्रॉलर इतना एडवांस नहीं है। ठीक है, और जो जैसे बिंग है, याहू है, उनके क्रॉलर्स जो ज़रा निस्बतन सर्च गूगल का ही अच्छा समझा जाता है आज भी। तो अच्छा, गूगल से पहले ये याहू सर्च चलता था, याहू और बिंग ये दोनों चलते थे। ठीक है, अच्छा, बहुत सारे और भी ऐसे सर्च हैं जो जिनका आपने नाम नहीं सुना होगा, बहुत सारे क्रॉलर्स हैं। ठीक है, अच्छा, फिर ये जैसे हमारे तो रीजनल क्रॉलर नहीं है ना कोई, बहुत सारी जगहों पे रीजनल भी होता है उनका कि जी वो अब फ्रांस की कोई कंपनी है तो फ्रांस में लोग फिर वो वाला यूज़ करते हैं, इस तरह की भी सेटिंग होती है कुछ, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पे चाइना के अंदर जो है वो गूगल सर्च तो चलता ही नहीं है, ठीक है, तो वो बैडू चलाते हैं, तो वो उनका रीजनल है एक अपना।
बाइडू।
बैजू यहाँ भी हम चला सकते हैं, बैडू सर्च लिखेंगे तो आ जाएगा, लेकिन वहाँ के लोग वो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं बैडू सर्च। तो इस तरह से कुछ रीजनल भी होता है, तो बहुत सारे हैं क्रॉलर्स दुनिया के। तो रिगार्डलेस कि बैडू सर्च इसको देखता है या नहीं देखता है, इससे कोई बेनिफिट लेता है या नहीं लेता है, हमने ये टैग लगाना है अपनी वेबसाइट में, ठीक है, क्योंकि ये हमें HTML5 का स्टैंडर्ड हमें बताता है कि ये टैग लगाएंगे आप। अच्छा, आगे चलते हैं जी हम। ऑथर डिटेल हमने देख लिया, एड्रेस की जो भी बात होगी वो एड्रेस के टैग के अंदर लिख रहे होंगे हम।
Right sir.
अच्छा जी, change to content. Some time क्या होता है जी कि हमें आ, किसी चीज़ पे अगर क्रॉस लगा के उसकी जगह कोई दूसरी चीज़ लिखनी है तो हम क्या कर देते हैं, हम इस तरह कर देते हैं कि डिलीट करके और उसको इंसर्ट कर देते हैं उसकी जगह पे। अच्छा, इसके बारे में क्या लिखा है इन्होंने कि जी the insert element can be use to show content that has inserted into a document while the delete can be shown text has been deleted from it. कि कोई चीज़ हमने डिलीट करनी थी और उसकी जगह कोई दूसरी चीज़ उसके हमने लगा देनी थी। अब क्या होगा कि जब इसको स्क्रीन रीडर पढ़ेगा तो वो वर्स यहाँ पे लिखा हुआ भी है, लेकिन पढ़ने में वो सिर्फ बेस्ट को पढ़ेगा, वर्स को नहीं पढ़ेगा,
Right.
ठीक है, क्योंकि वो इसको डिलीट कर दिया गया है। अच्छा, लेकिन देखने वाले बंदे को ये पता लगेगा कि यहाँ पे पहले ये लिखा हुआ था। अच्छा, आमतौर पे क्या होता है कि कोई जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ना, ज़रा सेंसिटिव किस्म के या कोई सीरियस किस्म की बात हो रही होती है या कोई रिसर्च पेपर वगैरह होता है, इस तरह की कोई चीज़ होती है, तो उसके अंदर अगर कोई वर्ड लिखा गया है और उसको चेंज किया जा रहा है बाद में, तो वो पुराने वर्ड को भी रखते हैं, ठीक है, क्योंकि वो बहुत कोई सेंसिटिव किस्म की बात है शायद, या कोई बहुत ही सीरियस किस्म की बात हो रही है, तो उसके अंदर ना ये पुराने वाले वर्ड को भी ख़त्म नहीं करते, बस उस पर लाइन लगा देते हैं और कट कर देते हैं उसको। अच्छा, इसी तरीके से एक हमारे पास है लाइन स्ट्राइक, ठीक है। लाइन स्ट्राइक का सीन ये है कि जी आ, वो अब रेलेवेंट नहीं रहा, कोई ऐसी चीज़ थी जो क्या हो गई अब, उसकी वैलिडिटी ख़त्म हो गई अब, that is not valid any more. तो जैसे इन्होंने कहा कि यार वॉज 995 और नाउ 375, रेट कम कर दिए इन्होंने, ठीक है, but that should not be deleted. अब इसका ये, इसके देखो सिमेंटिक मीनिंग अलग है। एक तो चीज़ ये थी कि भाई कोई गलती हो गई थी डॉक्यूमेंट के अंदर, उसको डिलीट किया और उसकी जगह इंसर्ट किया है, एक तो ये हो गया था सीन। इसका सिमेंटिक मीनिंग थोड़ा डिफरेंट है कि जी ये डिलीट विलीट नहीं किया गया इसको, इसको लिखा गया है जानबूझ के, ठीक है, बट ये पुराना डेटा है, ये इनवैलिड हो चुका है, अब ये एक्सपायर हो चुका है, अब ये डेटा, ये it is not relevant any more. तो इसको अब काट के इसकी जगह नया डेटा आ गया, लेटेस्ट आ गया, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि पहले जो लिखा हुआ था वो किसी गलती की वजह से लिखा हुआ था, पहले जो लिखा हुआ था वो उस वक्त के हिसाब से सही था, अभी उसकी जगह नया डेटा आ गया, ठीक है। और रेट कम होना उसकी एक बड़ी अच्छी मिसाल है यहाँ पर। अच्छा जी, यहाँ पे हमारे पास ये सिमेंटिक जो है ना टैग्स वो ख़त्म हो गए। लास्ट में यार समरी इसकी ज़रूर पढ़ लिया करें आप लोग खुद। अच्छा समरी ज़रा मैं एक दफ़ा पढ़वा देता हूँ, लेकिन आपने ये खुद से भी पढ़नी है समरी। अच्छा, H T M L elements are used to describe the structure of the page, headings, sub headings, paragraphs. जो एच टी एम एल एलिमेंट आमतौर पे स्ट्रक्चर बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। अच्छा, और स्ट्रक्चरल एलिमेंट के अंदर क्या शामिल है? हेडिंग, सब हेडिंग और पैराग्राफ, और भी उसके अलावा जो भी स्ट्रक्चरल टैग्स जो हैं हम पहले पढ़ चुके हैं काफ़ी सारे। They also, they also provide semantic information, कि एच टी एम एल एलिमेंट जो है समटाइम सेमेंटिक इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। एम्फेसाइज शुड बी प्लेस्ड, कहाँ पे एम्फेसाइज करना है, the definition of any acronym used, ठीक है। When give the text, when, when given text is a quotation, कि जो टेक्स्ट आपने लिखा है वो किसी का लिखा हुआ कोट है, किसी की कोटेशन है, तो उस तरह की चीज़ों में हम एच टी एम एल एलिमेंट के ज़रिए उसको सेमेंटिक डिटेल भी बता रहे होते हैं। किसको बता रहे होते हैं? ब्राउज़र को और क्रॉलर्स को।